अब पहला सवाल यह है कि एंजाइम होते क्या हैं? और इसका जवाब जानने के लिए लार एमिलस को याद कीजिए, जिसके बारे में हमने अभी पिछले वीडियो में बात की थी। लार एमिलस मंड जैसे जटिल अणुओं को छोटे अणुओं जैसे सरल शर्करा में तोड़ देते हैं। तो एंजाइम हकीकत में एक प्रकार का जैव उत्प्रेरक है, जिसे हम अंग्रेजी में बायोकैटलिस्ट कहते हैं, जो जटिल भोजन में उपस्थित पोषक तत्वों को छोटे कणों में तोड़ देते हैं। और यहीं से ये दूसरी प्रक्रिया, जिसे पाचन कहते हैं, शुरू हो जाता है। इसके बाद हमारा भोजन ग्रसिका नामक नलिका के द्वारा हमारे पेट में जाता है, किंतु इसका सही तरीके से नीचे जाना जरूरी है। इसलिए हमारे ग्रसिका या भोजन नलिका पेशियों की बनी होती है और ये पेशियां फैलते और सिकुड़ते हैं, जिसके कारण खाना आसानी से नीचे जाता है। इस फैलने और सिकुड़ने की लहरीली गति को क्रमाकुंचन गति कहा जाता है। और हमारा भोजन भोजन नलिका से गुजरने के बाद हमारे पेट या आमाशय में पहुंचता है, जिसके कारण जब उसमें खाना जाता है तो यह फैलता है और सिकुड़ता है। पेट में पाचन की क्रिया जठर ग्रंथियों के कारण होती है, जो इसकी अंदरूनी दीवार पर उपस्थित होती है। ये जठर ग्रंथियां हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, पेप्सिन
और श्लेष्मा का स्रावन होता है।
हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एक अम्लीय माहौल तैयार करता है, जिसके कारण पेप्सिन एंजाइम कार्य करने में सक्षम हो जाता है।
पेप्सिन खाने में मौजूद प्रोटीन को पचाता है। वहीं श्लेष्मा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को घातक असर से पेट की दीवारों को सुरक्षित रखते हैं। इसके बाद खाना आगे हमारी छोटी आंतों में बढ़ जाता है।
इसके लिए छोटी आंतों के सिरों पर अवरोधनी पेशियां होती हैं, जो एक दरवाजे की तरह कार्य करती है। इसके बाद छोटी आंत में कुछ पाचन होता है, जिसके लिए हमारा यकृत और अग्नाशय काम करते हैं। यकृत, जिसे हम अंग्रेजी में लिवर भी कहते हैं, पित्त रस का स्रवण करता है। इस पित्त रस में पित्त लवण होते हैं और ये पित्त लवण वसा को इमल्सीकरण अर्थात फैट के बड़े गोलिकाओं को छोटे टुकड़ों में तोड़ देते हैं। इसके साथ ही हमारा अग्नाशय अंदर से अग्नाशयिक रस छोड़ता है। इस अग्नाशयिक रस में एंजाइम्स होते हैं, जिसमें ट्रिप्सिन प्रोटीन को तोड़ता है और लाइपेस वसा को तोड़ता है। इसके बाद पूरा पचा हुआ भोजन छोटी आंतों में से दूसरी प्रक्रिया के लिए बढ़ जाएगा, जिसे हम अपनी अगली वीडियो में देखेंगे।
इससे पहले आपसे एक सवाल पूछते हैं। निम्नलिखित में से जैव उत्प्रेरक है जो जटिल पदार्थों को तोड़ने में सहायता करते हैं। पहला एंजाइम, दूसरा दूध, तीसरा लार, चौथा भोजन। इस प्रश्न का उत्तर अपनी कॉपी में लिखिए। इसका सही उत्तर है एंजाइम। एंजाइम जैव उत्प्रेरक है जो भोजन को जटिल रूप से सरल रूप में तोड़ते हैं।